About the backup services. So guys, I hope you all of you know very well about the importance of backup services. Backup service एक ऐसी सर्विस है या एक ऐसी टेक्नोलॉजी है आप बोल सकते हैं जो हर एक डोमेन पे, हर एक प्रोफाइल पे सूट करती है। मींस अगर आप सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की तरह टास्क परफॉर्म करते हैं, means as a system administrator work perform कर रहे हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, और आप उस प्रोफाइल में Backup की सर्विस को ऐड कर लेते हैं कि मीन्स आपको Backup का भी आइडिया है किसी पर्टिकुलर टूल या किसी पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर के ऊपर, सो डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपकी जो वैल्यू होती है सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर प्लस Backup, वो कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंस हो जाती है, कहीं ज़्यादा वैल्यूएबल हो जाती है। Second, it's not mandatory mandatory for the system administrator. ये ऐसी टेक्नोलॉजी जो हर एक टेक्नोलॉजी के साथ, मींस अदर डोमेन जो है अपने पास, जैसे क्लाउड की बात कर लें या वीएम वर्चुअलाइजेशन की बात कर लें या हाइपरवाइजर की इसकी बात कर लें, आप किसी भी प्रोफाइल पर जॉब कर रहे हैं, किसी भी प्रोफाइल पे आप किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं, और अगर आप अपनी करंट प्रोफाइल में Backup सर्विस को ऐड कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं आपकी जॉब प्रोफाइल की वैल्यू बढ़ जाती है और जो सिक्योरिटी, जॉब सिक्योरिटी की बात करें, इसकी भी वैल्यू थोड़ा, जॉब सिक्योरिटी भी आपकी इंप्रूव हो जाती है। सो, आज का जो एजेंडा है, बेसिकली हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही कॉमन टूल के बारे में जो you can say that popular tool है। मींस आज के डेट में most of organisation, means up to हर तीसरी ऑर्गेनाइजेशन, हर चौथी ऑर्गेनाइजेशन जो है Veeam Backup का इस्तेमाल करती है। तो एजेंडा बिल्कुल क्लियर है, हम एक प्लेलिस्ट इसमें से ऑलरेडी ऐड कर दिए हैं, स्टार्ट कर दिए हैं, जिसमें से इंट्रोडक्शन वीडियो और Veeam Backup 11 इंस्टॉल करना भी आपको बता दिए हैं। उसी प्रोसेस को हम आगे बढ़ाते हैं। तो as you know that teach me cloud पे जितनी भी वीडियो तो आपको मिलती है वो 100% लाइव प्रैक्टिकल के साथ रहती है। मींस जिस तरीके से आप ऑफलाइन या ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं, हम कोशिश करते हैं आपको day by day and class by class या सेशन बाय सेशन आपको वीडियो अपलोड करते रहें, ताकि आप अपना थोड़ा सा टाइम दे करके अपने आप को प्रिपेयर कर सकें। तो ये आज ये कॉन्सेप्ट एक्चुअली ये थ्योरेटिकल पार्ट है, प्रॉपर थ्योरेटिकल पार्ट है, because क्योंकि हम प्रैक्टिकल जब स्टार्ट करेंगे, अगर आपके पास थ्योरी की नॉलेज नहीं रहेगी, उसका बेस नहीं मजबूत रहेगा, तो कहीं ना कहीं it may be create a problem to understand कि कैसे क्या हो गया। सो बेसिकली हमने एजेंडा बताया है कि इस पर्टिकुलर वीडियो का जो एजेंडा है इसमें हमने प्लान किया कि आपको बेस समझाएं कि Veeam Backup काम कैसे करता है बैकएंड में। एंड डेफिनेटली अगर आपको बैकएंड की एक्टिविटी और उसके अंदर के टास्क पता हो जाएंगे तो डेफिनेटली आप ट्रबल शूटिंग का पार्ट आसानी से मैनेज कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कॉन्सेप्ट समझना है हमें एंड uh, इसमें प्री रिक्विजिट क्या होती है, किस तरीके से इन्वायरमेंट में इसको यूज़ किया जाता है, इसके फीचर्स क्या हैं और किस किस तरीके से हम Backup कॉन्फ़िगर कर लेते हैं, कौन कौन सी सर्विस का Backup क्रिएट किया जा सकता है, सिर्फ डॉक्यूमेंट का Backup या वीएम का Backup, मीन्स कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हम यहाँ पे देखने वाले हैं और किस तरीके से रियल इन्वायरमेंट में यूज़ करेंगे वो आप प्रैक्टिकल क्लास में देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। Guys, I am Manjeet Rawat, your online instructor, और please do subscribe my channel. You know that कि Teach Me Cloud एक सिंगल यूट्यूब चैनल है जो आपका 100% लाइव प्रैक्टिकल देता है बिना किसी स्टेप को स्किप किए हुए, ताकि आप अगर हमारे प्रैक्टिकल को फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आपको रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा।
तो चलिए कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करते हैं Veeam Backup. तो जाहिर सी बात है Veeam एक कंपनी है, Veeam and backup is a work means it's a kind of software. आप बोल सकते हैं कि एक तरीके का ये सॉफ्टवेयर या टूल है जिसको हम अपने सर्वर ऑपरेटिंग सिस्टम पे, विंडोज़ सेवन पे या विंडोज़ एट पे, विंडोज़ टेन पे, कहीं पे भी हम इंस्टॉल कर सकते हैं। Guys you know very well about, जैसे हम गूगल क्रोम की बात करें तो गूगल क्रोम क्या है, एक थर्ड पार्टी टूल ही तो है ना। गूगल क्रोम को हम इंस्टॉल करते हैं ताकि आप ब्राउज़र अच्छे से कर सकें, ब्राउज कर सकें वेबसाइट्स वगैरह को। उसी तरीके से Veeam Backup एक टूल है जिसको आप एक किसी डेडिकेटेड मशीन के ऊपर इंस्टॉल करते हो, ठीक है। जिस मशीन से आप अपने पूरे Backup इन्वायरमेंट को मैनेज करना चाहते हैं उस मशीन पे आप इंस्टॉल कर दोगे। प्रोसीजर ऑलरेडी पहली वीडियो में हम अपलोड कर चुके हैं, तो आप एक बार गो थ्रू कर लेना, एक बार चेक कर लेना कि क्या-क्या प्रोसीजर, क्या-क्या स्टेप यूज करना होता है हमें Backup क्रिएट करने के लिए, मीन्स Backup को इंस्टॉल करने के लिए, Veeam Backup को इंस्टॉल करने के लिए। सेकेंड इंपॉर्टेंट पार्ट, Backup की जब बात आती है तो मीन्स कहीं ना कहीं हम सिक्योरिटी, एक सिक्योर डेटा की सिक्योरिटी माइंड में अपने आप क्रिएट हो जाती है कि हाँ ठीक है Backup की बात आ रही तो it means that हमारा जो डेटा है वो कहीं ना कहीं प्रोटेक्टेड है, उसकी हमें कोई हेडेक लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो नॉट ओनली विद डेटा, क्योंकि सिर्फ डेटा ही नहीं हमारे लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि आज की डेट में हम वर्चुअलाइजेशन इन्वायरमेंट बनाते हैं कि हाइपर we लगा दिया या वी एम वेयर का ई एस एक्स आई लगा दिया, सिट्रिक्स लगा दिया, है ना, या क्लाउड से वर्चुअल मशीन परचेज कर ली। तो कहीं ना कहीं डेटा के साथ साथ जो ये वीएम्स का इन्वायरमेंट रहता है, जो ये सर्वर्स का सेटअप रहता है वर्चुअल फॉर्मेट में, इनकी भी हेल्प करता है, इनका भी Backup कॉन्फ़िगर करने में Veeam Backup हमारी मदद करता है। मैं आपको एक छोटा सा स्ट्रक्चर के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ कि Veeam Backup रियल इन्वायरमेंट में कैसे आप इस्तेमाल करोगे, क्लियर ना। तो बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। And one of important part, backup की जब बात आती है तो जाहिर सी बात है जो भी डेटा का Backup लेंगे, वीएम का Backup ले लेंगे, वीएम का Backup लेंगे, उसकी एक कैपेसिटी होगी, मीन्स एमबी में, जीबी में, टीबी में, मतलब उसकी एक पर्टिकुलर कैपेसिटी होगी। अब जब आप Backup क्रिएट करेंगे तो उसको कहीं ना कहीं रखेंगे, तो it means that कहीं ना कहीं इसमें स्टोरेज का पार्ट भी आएगा। Backup, Veeam Backup is a mediator जो आपके डेटा को के, आपके डेटा की कॉपी स्टोरेज में लाके शिफ्ट करने का काम करता है, और बहुत ही आसान तरीके से। और ये मल्टी पर्पस टूल मान सकते हैं क्योंकि इसकी हेल्प से हम कहीं पे भी हमारी वीएम है, क्लाउड पे है, ऑन प्रीमाइसेस पे है, हाइपरवाइजर पे है, वीएमवेयर पे है, सिट्रिक्स पे है, कहीं पे भी जो हमारे डेटा या वर्चुअल मशीन है उनका Backup क्रिएट किया जा सकता है। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू, एक डायग्राम के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो Veeam Backup क्या है, रियल इन्वायरमेंट की बात कर लेते हैं यहाँ पे। आ, ये अपने पास सिस्टम है एक, ठीक है, ये कोई सा भी सिस्टम हो सकता है। हम यहाँ पे मान लेते हैं इसको, इट्स अ सर्वर 2012 या 2016, कुछ भी मान सकते हैं। 2012 हमने मान लिया। यहाँ पे हमने एक स्टोरेज लगा रखा है, दिस इज आवर स्टोरेज, ठीक है, और इस स्टोरेज को हमने कनेक्ट कर रखा है अपने सिस्टम से, राइट। और इस सिस्टम के ऊपर सर्वर 2012 के ऊपर हमने क्या इंस्टॉल कर दिया, Veeam Backup। ये जो Veeam Backup का सॉफ्टवेयर है ना, Veeam 11 10 जो भी आ, वैसे हम लेटेस्ट ही इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि फ्री ट्रायल है तो फ्री ट्रायल आप भी यूज कर सकते हो। इसको हमने यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया। अब आते हैं इन्वायरमेंट की तरफ। तो इन्वायरमेंट में किस किस तरीके से, ये आपका ऑन प्रमाइसेस सेटअप है, ठीक है, this is your on premises environment. On premises in the sense कि आपने जो बेस है यहाँ पे सर्वर्स लगा रखे हैं, क्लाइंट्स हैं, कुछ अपने पास वर्क स्टेशन है, ये हमारा लोकल ऑफिस या ऑन प्रमाइसेस। इनका Backup कॉन्फ़िगर करना है, इनके क्लाइंट्स का डेटा का Backup कॉन्फ़िगर करना, उसमें ये हमारा जो Veeam Backup है हेल्प करेगा। आपने अपना पूरा का पूरा सेटअप VMware ESXi पे लगा रखा है, ठीक है, ये ESXi host है, प्रोडक्ट ऑफ VMware। आपने AWS की सर्विस परचेज कर रखी है, आपने Azure की सर्विस परचेज कर रखी है, ठीक है। ये क्या हो गए, these all are the source. ये सभी हमारे क्या हैं, इनको हम सोर्स की तरह मानेंगे। हमारे पास जो ऑन प्रमाइसेस है या ESXi है, AWS है, Azure है, ये तीनों चारों चीज़ें क्या हैं, एक तरीके के सोर्स हैं जहां से आप अपने डेटा को एक्सेप्ट करेंगे Backup के लिए, ठीक है। So what we need to do, ये जो सिस्टम है ये सभी से कोऑर्डिनेट करेगा। मीन्स आपके पास ऑप्शन मिलेगा, हम आपको प्रैक्टिकली दिखाएंगे कि आप यहाँ पे आपके पास डेटा है प्लस फाइल्स हैं, ठीक है, या फोल्डर्स हैं, ठीक है, इनका Backup कॉन्फ़िगर करना। ESXi में आपने VMs तैयार कर रखी है, AWS में आपने VMs तैयार कर रखी है, Azure में VM प्लस डेटा ये आपने तैयार कर रखा है। तो Veeam Backup क्या करेगा, इन सभी से, इन सभी सोर्स से कोऑर्डिनेट करेगा और जिस भी पर्टिकुलर साइट का डेटा आपको Backup लेना है, ESXi का Backup लेना है, AWS का Backup लेना है, आप अपने इस Veeam Backup के टूल पे, यानी सर्वर 2012 जहाँ पे आपने इस टूल को इंस्टॉल किया है, उस टूल पे आकर के जब आप अपने इस Veeam Backup के विजर्ड को ओपन करेंगे ना, तो वहाँ पे प्रॉपर लिस्ट आ जाएगी कि आपका जो सोर्स है, आपका जो Backup है वो कहाँ से है, मीन्स किस जगह से आप Backup को उठाना चाहते हैं, फाइल्स को उठाना चाहते हैं। अब मान लीजिए यहाँ पे ESXi में जो VMs है उनका Backup आपको कॉन्फ़िगर करना है, तो आपको ये प्रॉपर पाथ दे देगा, ठीक है। और इस पाथ को आप क्या करेंगे, इस स्टोरेज में जो ये आपका स्टोरेज है, जो स्टोरेज डिवाइस लगा रखा है, उस स्टोरेज में आप सेव कर देंगे। तो ये दोनों ऑप्शन देगा, Backup तो है ही है, साथ ही साथ ये हमें ऑप्शन देता है रेप्लिकेशन का। तो मीन्स Backup और रेप्लिकेशन ये दोनों सर्विसेज हमारे Veeam Backup से हमें मिलने वाली है। तो ये कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर रहेगा कि ठीक है ये तीन अलग अलग पार्ट है, स्टोरेज है जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है डेटा को रखना, जो Backup लेंगे फाइल, उस Backup की हुई फाइल को रखना, रेप्लिकेशन बनाना, ठीक है, और सर्वर 2012 या जो मीडिएटर है, it's a medium which is responsible to contain the Veeam backup tool. इस टूल को, ये जो टूल हम इंस्टॉल करेंगे इस पर्टिकुलर मशीन के ऊपर इंस्टॉल करेंगे। जो भी सर्विसेज uh, आपका Backup लेना है, लाइक ऑन प्रमाइसेस से, ई एस एक्स आई से, ए डब्ल्यू एस से, एज्योर से, उन सर्विस का पाथ जो है वो हमारा टूल प्रोवाइड करेगा। तो गाइज आपको ये जब भी आप इस टूल का इस्तेमाल करेंगे, आप अपने माइंड में ये सिनेरियो बना के रखेंगे कि storage, backup, backup tool, I am talking about Veeam, storage, Veeam and source. Source में कोई सा भी हो सकता है, ऑन प्रमाइसेस हो सकता है, क्लाउड हो सकता है, वर्चुअलाइजेशन होता है, तो ये सभी सोर्स को क्या करता है, सपोर्ट करने का काम करता है। गाइस उम्मीद है कि आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं, क्योंकि अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो डेफिनेटली ट्रबल शूट भी आप अच्छे से कर पाएंगे और इंप्लीमेंट भी कर पाएंगे। तो इस पूरे प्लेलिस्ट में हमने प्लान किया है हर एक तरीके का Backup कॉन्फ़िगर करने के लिए, ई एस एक्स आई का, हाइपर we का, we have already created, we have already set up our environment. E S X I भी है, हाइपरवाइजर भी है, एज्योर ए डब्ल्यू एस तो है ही है, गूगल क्लाउड तो है ही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो we try to configure a backup from every sources, जो जो ये सपोर्ट करता है, Veeam हमारा सपोर्ट करता है, उन सभी सोर्सेज का Backup तैयार करेंगे। तो कम से कम 30 टू 35 वीडियोस आपको मिलने वाली है और डेफिनेटली हम कोशिश करेंगे कि इस वीडियो प्लेलिस्ट को बहुत अच्छे तरीके से डिज़ाइन करें ताकि आप इस प्लेलिस्ट को पढ़ करके, इस प्लेलिस्ट को देख करके आप कॉन्फिडेंस के साथ बोल सकें कि yes, I am able to manage the backup, I am able to manage the Veeam backup. चलिए डन करते हैं। ये बेसिक सी इन्फॉर्मेशन हुई, उम्मीद है आपको समझ में आ गई होंगी चीज़ें। फिर भी अगर कोई डाउट या कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट करिए, डेफिनेटली हम रिप्लाई करेंगे। Take care and bye bye guys. Please share and subscribe my YouTube channel, because you know that कि अगर आप एक भी सब्सक्राइबर बढ़ता, बढ़ता है ना तो एक तरीके का मोटिवेशन मिलता है कि हाँ ठीक है, ये 2 सब्सक्राइबर आज आ गए, 4 आ गए, 5 आ गए। जीरो से शुरुआत करे थे, अभी हम लोग लगभग किए थे, हम लोग लगभग 9000 के आसपास आ गए, तो ठीक है, चलते रहेंगे, धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। बट, अ, अगर आपका कोई सजेशन है, अगर आपका कोई कमेंट है तो आप कमेंट में ड्रॉप करिए। सजेशन हो या फिर कोई और प्लेलिस्ट के बारे में आप जानना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप कमेंट कर सकते हैं। डन करते हैं आज के लिए। Take care, bye bye.